हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर इसका नाम फास्टेप अकैडमी इस चैनल पर आपको साइंस के सब्जेक्ट मिल रहे हैं साइंस अपको टॉपिक बदाए जा रहे हैं प्रीविएस वीडियो में आपको अगर पर मेरा यह वीडियो है ब्लड प्लाज्मा और वीसी हमने देख लिया अगला टॉपिक हमारा ब्लड प्लेट लेट्स आईए शुरू करते हैं अग्ट ब्लड प्लेट्स अग्जाम में इससे बहुत प्रशनाते हैं कैसे प्रशनाते हैं आपको बताता हूं पहला प्रशन से मदेगा इसका निर् ब्लड लाव इसे हम जानते हैं रेड ब्लम से हो आपर सब्सक्राइब अगले पर्सक्राइब कैसा होता है इसका जो आपर होता है यह कैसा हो तो है प्लेट किसले से पटलिका गाया था ब्लड प्लेट लेक्स काया था इसकी संद्चना कैसे इसे प्लेट की तरह होती है फिर आप से पुछा जाएगा इसकी संख्या कितनी होती है ब्लड में तो हम मान लेते हैं प्रति घन ले रहा है वन क्यों मिली मीटर में लंबाई चौणाय उचाई है इसकी संख्या होनी चाहिए लगभग कि रचाह खाहिए आप या पूंपको बिलेंगे शारे थी लग्सार पांच लाग तर दोनों उसकी संक्या कितनी होती है प्रश्ट्र मना पिर पुछ है कार क्या होता है कि तो ब्लड प्लेटलेस का प्रमुक्त कार होता है मारों सरीर में रक्त का ठक्का बनाने में सहायता प्रदांक करना है के अरथा भलट इसकी प्रमुक्त सरीर में रक्त का थक्का असुरू करता है तो मुस्त दिससे होते हैं प्लेटलेस क compilation में पर हुए पहले कर ली थी के हैं सब्सक्राइब करने में प्रति नाम में मिल्यें इसका जो संख्या है साधस करना साध्य चार लाक पांच लाग इसके मिलती है तो मैंने प्रोफॉंबिन फ्रोम्बिन फ्राइब फ्रोशन उसकी चर्चा आपन विस्त्रत से आगे करेंगे इसका स्क्रीन सोट रिज़िए आगे बढ़ते हैं आपन कि अगर आप कि अगर कि अगर अब आपने बीमारी सुनी हो जो प्लेके संब्धनित जिस्कों क्या बोलते हैं हम अगर सब्सक्राइब भी मारी कि मुछ आता है आपसे डेंगू वी मारी जनित है या किसके दोरा आपके सरीरि में आती है यह जीवान जनित है है यानि बैक्टीरियल ने है दूसरा विसान जनित है वाइरल इंफेक्षिन है तीसरा प्रोटो जोवा जनित है अध्य को चौथ था क्रमी या वर्न के रूप में आती है हमारे बड़ीगे तो डेग्गू कैसी विमारी है यह यह एक वाईर्ल डिजीज है विसान जनित विमारी है इसमें कि जब देंगू आपको रोग होता है तो आपके सरीर ने एक जो वाहत कार करता करता है उसका नाम मादा एडीज मच्छर क्या करती है यह आपके शरीर में इस वायरस के देंगू के वायरस को अंदर डालती है यह आपको काटती है काटने के बाद हमारे ब्लड में यह वायरस आयता है अर्था इनकी प्लेटलेट्स को में खाता है और आपके सरीर में कैसा लुखार आएगा तेज उखार रहेगा जो और दौप बियमारी मीं है कि यह वायरल इजिसरज लेए लिशांड है वीशांड को युदिशन को और मा। सुझाह करते हैं और हमारे क्रेटर सकते हैं और लगतार इसकी संक्या कम करते रहे हैं फिर इसका और में अस्तीयों में बहुत आसा नियुद यूद्ध होता है होता है अब बोल महरों के अंदर ही फ्लेट्स है उसको खाते हैं तो आपको बहुत पेन होता है है कि यह से प्लेट्लेट से कुछ संबंदित था अपना फुक्षान जो एक्जाम आते हैं इसे अलगभग नहीं आते हैं कुछ खास अलग मुझ लिए बहुत डिटेल में नहीं जाना है अपने को एक्जाम में यह से ही प्रश्ना आते हैं अब ब्लड से सम्बंदित आपको टॉपिक है अगला अपने को पढ़ना है अगला टॉपिक हमारा ब्लड ब्लॉप इसको बोलते हैं रोजेर वर्ग तो पहला स्विंप्रश्ण बनेगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इस रुधिर वर्ग की खोज किसने की तो एक वैग्यानिक थे नाम तो उनका क्या काल लैंड इस्टीनर इस्टीनर ने ब्लड ग्रूप की खोज की इन्हें ही ब्लड ग्रूप का जनक माना जाता है ठिक इन्हों ने सन 1900 में मानों शरीर में ब्लड ग्रूप की खोज की और 1900 की खोज की कारणी इन्हें 1930 में नोबल पुरुस्कार चिकिस्सा का छेत्र का दिया गया चिकिस्सा के छेत्र का दिया गया कब मिला 1930 में ठीक इतनी वात क्लिया रूप आप इन्हों सब्सक्रामाल पुर्द प्लोप पर कमानो शरीर में ब्लड होता है अलग अलग प्रकार यां MINER आल if को एक प्रोटीन पाइब जाती जिसे क्या वोते आए एं के लोघिन प्रोटोटीन प्रोटीन के नाम अलग है यहां पाई आती क्या है ग्लाइको प्रोटीन ग्लाइको प्रोटीन अधाथ आप आप इसी प्रोटीन का एक अन्य नाम है जिससे आप बोलते हो कर टीन की उपस्ति के कारण मनुस्ष का जो मित होता है अलग ब्रुण गोस करूं कि अवानो सरीर में ने इन्हीं दो एन्टेजनों के दौरा इन्हीं दोएंस ह mismos के दौरा चार प्रकार शोज़े एन्हीं के डूर從 कि अर्थार जिस मारों के सरी में एंटीजन पाया गया तो आपने मताया रुदिरवर्ग ब्लडूप किस ने की तो वैग्यानिक कार्लाइड इस्टिनर ने सन 1909 में इसकी खोच की इसी खोच के लिए कि अब आरबी सी के अंदर जो ग्लाइको प्रोटीन पाई आती है तो अब दो यहां होई जिनके दौरा इन दोनों जिसके बी होगा बी कहल आएगा और जिसमें दोना नहीं पाए जाएगा उनका प्लड रूप कहा जाएगा उनका प्लड रूप कहा जाता है चलिए इसका स्क्रेंशॉट लिए आंके बढ़ते हैं अब इन्हों नहीं आपने यहां पढ़ते हैं ब्लड रूप के अंतरगर रुधिरवर्ग के अंतरगर आपने बताया जो ब्लड रूप के नेरे धारन होता है वह कौन करता है ग्लाइको प्रोटीन जो कहां पाई जाती है आर्बीसी में पर अगर जहां यह एंटीजन यह प्रोटीन पाया जाएगा आर्बीसी में जस्ट इसके विप्रीट इसके विप्रीट इसके विप्रीट एक अन्विप्रोटीन का निर्माट होता है जैसे आपके सरीर में एंटीजन है जो इसका अपोजिट क्या होगा भी होगा इसके वि ब्लड प्लाजमा में आपको मैंने बताया था प्लाजमा में एक पाई जाती है प्रोटीन जिसका नाम है इम्यूनो ग्लोवीन प्रोटीन अर्थात कि जिस मानों के सरीर में वोई भी एंटीजन पाया राता है एह हो चाहिए भी हो चाहिए इसके जश्ट अपोजिक ब्लड प्लाजमा में आपके सरीर में हानिकारत दिसानों और जिवानों सुरच्छा प्रतान करने के लिए एक प्र करती है कि एंटी वोडी का और एंटी वाडी कि इसके बुप्रीद रहती है कि एंटीजन के आपने बताया कि एंटीजन या ग्लाइको प्रोटीन के इसका निर्मान कहां हुआ रीचिन और जस्ट इसकी विपरीद कि इम्म्यूनोग्लोबीन होती है जो कहां पाई थी प्लाजमा में और यह इसके विप्रीथ ही क्या बनाती एंटीबोडी जिसका कार क्या होता है हांड कारक जीवाणों और विसानों से हमारे सरी की इम्म्यूनिटी बढ़ाने में हेल्प लगाना थीक है आपने मता है ग्लाइकोप्रोटीन जो के अर्बीसेन निर्माण होता है इसी को एंटीजं ग़ायता है एंटीजन की विप्रीथ क्लाजमा में एक इम्म्यूनोग्लोबीन सब्सक्राइब आपने सब्सक्राइब अब चार्ड बना लेते हैं तो आपने बताया कि यह हो गया आपका ब्लाट ग्रूप रोधिर वर्ग कि आपका एंटीजन हो गया आपका एंटीजन या इसी क्या बोल दिया आपने ग्लाइको प्रोटीन और यहां होगा आपके एंटी बॉड़ी का निर्माण अगर किसी मानों के सरीर का ब्लाट ग्रूप एंटीजन भी यह होगा और इसके प्रीद कौण से एंटीजन बॉड़ी निर्मेज होगी भी तो यहां बने दोनों अब इसके प्रीथ में कोई नहीं बनेगी अब जहां और उधिर वर गए यहां कोई भी नहीं पाए जाएगा कोई भी नहीं पाए जाएगा तो यह नहीं करता है तो यह नहीं करता और कौन सरु दिर्वर्ग दोनों एंटी बॉडी का निर्मान करता है यह निर्मान करता है ठीक कि अधा देते हैं इसको इसको इसने सट ले लिजिए अधर पोजिट आएगा एक एक बनेगा पर स्मॉल लेटर पर अंटी बॉडी कर दिनोट करते हैं अपन बी कर पोजिट आएगा अब अब इसी में प्रेश्ट बनता है कि फ्यूजन का रुधिर आधान आपने सुना होगा रुधिर ब्लड देना रुधिर आधान कहलाता क्या है मतलब किसी भी मानों के सरीर की रक्त की जाच करने के बाद उसके लिए उप्योगी या उसके सरीर के लिए अनिवार रक्त को प्रदान करना क्या कहलाता है है रोधि राधान यानि ब्लड ग्रूप टेस्टिंग कहलाता है तो आपको बता होगा मानों सरीर में चार प्रकार के ब्लड ग्रूप आपने बता है एंटीजर के लगार चार प्रकार का कि अपने भी बताया कौन कौन से एक चार्ट बनाते हैं लग ग्रूप कि अपने को बताया यह भी कि एवी और और चार प्रकार के प्रकूप है आप इन राधान अवा ब्लड गुट टेस्ट होगा और किसको कैसे कौन से बल्ड गूप तो इसके पर्ष्ट बनते हैं ले सकते हैं अर्थाब ग्रूप जो है किससे ले सकता है ठीक किससे टेकन और दे सकते हैं गीवेर अधिए अधार एफ लट लूप किससे ले सकते हैं और किसको दे सकते हैं आपन यहां चर्चा करें चार्ट की रूप में इससे प्रश्ट आते हैं तो एफ लूप जो एक इससे ब्लट ले सकता है यह किस से लेगा किससे लेगा कि है और किस से ले ऊजसे सकते हैं टे को दे सकता है और किसको सकता धार आप बलंक किससे लेगा च्डवी और तो भानवेजा अब सब्सक्राइब किसे ले सकता है यह क्यों ले सकता है सिर्फ एभी से ठीक किस से लेगा सिर्फ एभी से और देख इसको सकता है सब्सक्राइब किसे लेगा आप दोनों बताया है वी बताया और और से सबसे ले सकता है पढ़ देगा किसको सिर्फ सिर्फ एभी को देगा अब और उधिर वर्व जो है है वैंग इससे ले सकता है वैसे उarin अल्व और पिलड़ लोप यह यूनिवर्सल एक यूनिवर्सल टेकर इसने मॉर्थ ह continuer चुंसा और कॉनि से पूलानी टे कशmy नौज गहिए नादय चुम्राथ पूसरो सब्सक्राइद हमें यूथ कौन होगा आप कांसर क्या हो जाएगा यानि सर्व ग्राही ब्लट्रूप कौन सा होगा एबी और सर्व दाता कौन सा हो गया वो इत्ती बात समझना ही आपको इसका स्क्रीन सॉट ले लिए यह काम आता है आप एक्जाम गौर कि अधा देखाँ मैं इसको कि अगला प्रशन पूसता है कि क्या कारण है अगर किसी भी व्यक्ति या एक्सिदेंट हुए आकास में घटना वाले व्यक्ति का अचानक रक्त का टेस्ट नहीं किया सकता उसको कौन सा रक्त रुदिर वर्क दिया जा सकता है तो संबंदित व्यक्ति को ओ निगेट्यू ब्लड ओ निगेट्यू रुधिर बिना जाच के दिया जा सकता है आपने मुवी देखियो कि सुल्तान मुवी आई थी उसका ब्लड ग्रुप सर्मान खाने कहा रहा था ओ निगेट्यू रहता है और यह बहुत रेयरेस्ट कंडिशन वाले लोगों का ब्लड लूप होता है ओ निगेट्यू ब्लड लूप बिना जाच के किसी व्यक्ति को दि में जो कि बहुत इंपोर्टेंट है और एक्जाम में बहुत पारुस्ते प्रश्ण आये हैं इसका नाम है कि आरेज कि फैक्टर यह रहसिस्ट फैक्टर इसको बोलते हैं ठीक अजिसका पहला प्रश्ण बनेगा आप से इसकी खोज किसने की तो आपने बताया जो ब्लड रूप की खोज थी खोज किस ने की थी काल लैंड इस्टीनल ने तो और इनके साथ कौन थे वीनर इन्होंने सन 1940 में 1940 में एक नय ऐसको कहा गया इसको कहा गया टीसरा आधिजन कि अब इसकी को इसमें की किसमें वूभी भाई भोष तो इन्हों ने एक रहस्य को बंदर में इस आरेट करक्ति खोसी क्योंकि बंदर को ही मानव का विक्सित रूप माना आता है हमारे पूरा बंदर होते हैं प्रस्वार्वी में ना टीजन पाया और उसकर रहस्य प्रजात के बंदर में एक प्रश्ण और बनता आपने वाइरस का नाम सुना होगा जीका वाइरस कि बहुत चला था आपके दो तीन साल पहले जीका वाइरस की खोच इसी रहसिस प्रजात के बंदर में होती है यह आफ्रिका के आपके जंगल का नाम है जीका आफ्रिका की रहसिस की बंदर में जीका वाइरस की खोच की गई इस वाइरस के दौर क्या होता है मात्य की माता की गर्वासले में जो संताव होती है गर्वावस्तान उनके जो मस्तिस कुलता है वह और कि अभी बीच में आप ब्राजील गाए नहीं बहुत जाद अन्य विमारी फैली योथी लाश्ड तो आपने इस प्रजारति के बंदर और नाम जी का नाम जी का इसको जी का वायरस कहा गया और इसकी खोज कभी के जिस व्यक्ति के सब्सक्राइब का इस ब्लोड गूप में उसका जो ब्लड गूप हो जाएगा वो कैसा बाइब और जहां यह आड़ आच पड PLAY बहुत होगा कि उसका ब्लड ग्रुप क्या हो जाएगा निगेटिव अर्थाथ के आरेच फैक्टर मानों सरीर के ब्लड में पॉजिटिव और निगेटिव का निर्धारन करने का बार करता है कि इतनी बात समझ जाएं कि इसको मैं इटाता हूं स्क्रिंसाट ले लिजिए अगला प्रश्ण से कैसे बनता है वह बताता हूं अब तो कि कोश्चन आता है किस प्रकार की साधी में वैज्ञानिक प्रतिवन्द है व्यानिक प्रतिवन शादी में अगर कोश्च्ट्यू में ऩो प्रतिवन और से लो चीद्री अगर शार्थाएन सॉल प्रतिव में अगर si possible तक पॉजिट्यूट्यूऐम ब हु कि पॉजिट्यूप ब में दो पसुजिव प्रतिव में रश्ण सुआ कराय। या निगेटिव मेल हो या निगेटिव फी मेल हो आप से कुष्चन आता है किस प्रकार की साधी वैज्ञानी पृतिवन लगाया गया है तो आपको आंसर हमेसा लगाना है यह अगर पॉजिटिव मेल है और निगेटिव फी मेल है तो इस साधी पे वैज्ञानी पृतिवन ल अब उत्पन होने वाली संतान में एक रोग हो जाता है इसे बोलते हैं एरिट्रो कि भ्लाष्टरस कि पिटैलिस अब इस रुधिरवर की अगर साधी होती है तो आपस में जब सहयुपमन होता है इनका और उनसे उत्पन होती संतान तो उस संतान में एक अगर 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 वस्ता के दौरान ही जो आरवी सी का विकास हुआ है वह फड़ रहेगी अब आरवी सी का कारी क्या होता है ऑक्सीजन का परिवहन करना अगर आर बी सी फट गई इस संतान में जो अंदर गरवास्ता गरवावस्ता में है उसमें उक्सीर का परिवहन नहीं हो पाएगा और इन इन संताने में जो इनकी साधी राती है गलती से हो जाती साधी तो साधी होने के बाद इन में क्या होता है पहली संतान और दूसरी संतान की कंडिशन हो सकती है हो जाएंगे यानि स्वस्त अवस्ता में हो सकते हैं परंत इन में तीसरी संतान की संभावना समाप्त हो याती पूर्त अर्था आपने बताया अगर और पॉजिटिव पूरुस है और निगेटिव महिला है तो इनसे उत्पन होने वाल संतान में या साधी पर वैग्यानिक प् स्माइब नहीं कि गी इसों फोल्टा या जा तीमें टि की ओन शुऌत की समभावना होती है ज हो इसलिए आपने सुना अगा वि भारत देशिक पूर्वस थे रोओ यही होता है कि अगर ऐसा कुछ ब्लड लूट ना बने अगर ऐसा कुछ बनता तो हम नाड़ी दोस होता है इस करार से वह स्वाधी प्रजिबन लगते हैं इतना हो यह स्क्रीन सॉट लिए आंगे बढ़ते हैं तो आपने पढ़ा आरेच वेक्टर के बारे में अब थोड़ा सा कुष्चन आते कभी-कभी बड़े एल एक्जाम में आप जाओ एक प्रश्ट आते हैं रुधिर बंसा गती से इसकी बंसा गती कैसे होती है तो आपको थोड़ा सब एक चार्ट बादाता हूं उस चार्ट को समझना है के बड़ और अपने कोसिस करना है कि क्या संभावना हो सकती है उनसे उत्पन होने वारे संतानों में उस ब्लड ग्रुप की तो इस चार्ट बनाना है आपको अब रुदिर वर्ग तो आपने वादा चार्ट बनाना अब एक बी और ओ जीनो टाइब के बारे वह रहां है कि करें आपका मिल्टिप्लाय की बात हो रही है और कभी कभी कंडीशन दिए पर आपका चल्चा करेंगे फिर भी जीनोटाइब और यहां विए और यहां विए और विए और विए ओ इसको लिख लिए फिर में बताता हूं कैसे इससे प्रश्च बनते हैं कैसे आप एक सब्सक्राइब कभी कभी ऐसी कंडिशन में यह कहीं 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 होता है और यह वह विए चाठ कि इसको महिटा रहा हूं इसको में अब सब्सक्राइब आपको बताता हूं भी ना हटाए प्रस्ट लिखिये अगर माता का रुधिरवर्ग रुधिरवर्ग ए हो और पिता का रुधिरवर्ग भी हो तो उनसे उत्पन संतान में भी रुधिरवर्ग की संभावना होगी आगका प्रश्ण कहा है माता का रुधिरवर्ग ए है और पिता का रुधिरवर्ग भी है तो उनसे उत्पन संतान है उसमें भी रुधिरवर्ग की संभावना यह प्रत्सत कितना होगा अब इसी से आपन सॉल्व करते हैं दिख रहे हैं आपको यहां तो आपने बताया माता का रुधिरवर्ग क्या है कि और पिता का बी अब आपके जीनदी आपके आपने वाद जीन नडाइब यहीं यहीं लेने हैं यह कंडिशन है यह और वह वह बीकर जना है हैं आख भी और ओब इनको क्या करना है क्योंकि मैं डॉट लगाया है तो मटिक्लिकेशन कैसे करेंगे अब चाहों तो आप माता का जीनोड़ यहां रख लो माता पीता कोई भी रख़ो हां रखो तो हम यहां रख लेते हैं माता कर दो दिर वर दिर बाल दो कि पिटा गरुदिर वर्वां क्या रख लेते हैं बी यो उपर आप इंटर्चेंज कर सकते कोई सबस्ज्य नहीं है अब पहले इसका इसका इससे वुड़ा होगा एक गुड़ा हमने बी से किया यहां क्या आया बी ऑप कर दो के बढ़ा नहीं हो के बुड़ा यहां क्या बढ़ा है और अब ये बॉग मेध्य देने चार में JVK अपने बाहर निकाल लिए और इन जीनो टाइप को आपको देखना है कौन सा ब्लड रूप बनाते है यहां कौन सा ब्लड रूप है आपको ने पताया यह वह था गया फिर आप ने था वी ओ के सामने कौन से ब्लड डूप है और आपने यह भी ढूड़ा है यह बी ढूड़ा है चारों प्लूड आपके हैं समाना मिलती है अगर इन दोरों के साथी होती है तो हो आप सेसे सम्हाना पुछे 2 टोफ को आप सुम्हाना किपी रहेगी 25 इसका विरसे शात पारे आपको सम Northwest आए एक प्रश्ण और लिखते हैं आपने इसके वाद आपने सो क्लोज करते हैं अगर माता का रुधिर वर्ग प्रश्ण नहीं माता का रुधिर वर्ग ए बी हूँ और पिता का रुधिर वर्ग बी हो तो उनसे उत्पन संतान में ए रुधिर वर्ग रुधिर वर्ग की संभावना होगी जाओ है तो हम यहाँ लेते हैं पहले माता का रुधिर वर्ग के आपका माता का ऊपने आपका बी है और पिता का भी है कि अब एक जाहेगा ऑफाट एपने और वी अलग कर लिए वीवाई है रूट है मैं इसमें कि को सोदिए को आप चाय मातागरगे अधर लिए और और यहां पहले इनका अब एक गुड़ा ओ से कि यहां क्या है अब भी को खुड़ा हमने बी से किया तो यहां कंडिशन कैसी आगी बीजो कि मैंने आपको इस रेयरेट चंडिसन है यह अगर जी नोडाइक वैसे मिल जाए तो इसका प्लड रूप क्या होगा भी होगा थे कि अब इनको बहार निकाल ले आया हाए आया निक यहां आया अ लगाता है और बीडी आया आपका और वी आया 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 अब अगर आपका आप अब दुक्त क्या होगा वी दिया है ने तो आपने लिख दिया अब बीयो सब्सक्रmonition and yeah ज़्याई 55V के सामने कौन सा ब्लडूप आपका कुसा इतुछ बी हो जाएगा तो मैंने आप से पूचा है to know हुस्य पर मैं त्युलिद्ध है ऐ sty orange पी च्antsiny और एक सभावना कम हो रही है रथा आप एक समधुनदय और सबसे कम हैं और सरवाधिक समधूर्णा किसकी बिरुदिर वर्क इसमें है हैं कि अर्चे इज़र समये 100% होता है अगर 4 रुदिर भर काम लेते हैं ठीक है सब्सक्ता है और इसको 25% मान लेते हैं तो यहां 50 प्रिसत होने कि सम्भावना किसे बीगी और के सम्भावना किती है 25 प्रिसत ही मानी जाएगी तो चार को समझ में आया होगा यह जिनो टाइप रुजिर बलसागति कैसे समभावना व्यक्त की जाती है इसमें इस टॉपिक पर हमने काफी चीज़ अध्यन की है अगर आपको यह वीडियो पसंद आये हो आपको लग रहा हो ब्लड से रिडेटर काफी कुछ नहीं मिल रहे हैं आप मेरे वीडियो ज़रूर लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें ताकि आपके साथियों को एक्जाम में जाया जाया प्रशन मिल सकें ठीक है थैंक्यू जाले हो आपके साथिएर्एर काफन सेर अचियो जारं थार रहा ह हो तो श्सक्राइब और का में भीडियों को ऱहे हो जापके साथियों